अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ कि सब ठीक ठाक होंगे और सभी अपनी फैमिलीज़ के साथ बेहद खुश होंगे। तो चलिए जी, आज की हम लोग recipe स्टार्ट करते हैं। आज मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूँ chewy garlic potato की recipe, ठीक है? इनको potato नूडल्स भी कहा जाता है। तो चलिए जी स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम लोगों ने ले लेने हैं आलू। यहाँ मैंने 440 ग्राम्स आलू ले लिए हैं, ठीक है? चार आलू बनते हैं ये। उसको हम लोगों ने सबसे पहले बॉईल करना है। यहाँ मैंने पानी ले लिया है। पानी के अंदर हम लोगों ने डालना है वन टीस्पून नमक और फिर हम लोगों ने आलूओं को अच्छे से बॉईल कर लेना है। जी व्यूवर्स, यहाँ आलू बॉईल हो चुके थे। मैंने उनका जो छिलका है वो उतार लिया है। अब हम लोगों ने इसको कर लेना है मैश। जी, यहाँ पे आलू भी मैंने मैश कर लिए हैं। अब बारी आती है इसमें कॉर्नफ्लावर शामिल करने की। यहाँ मैंने 180 ग्राम्स कॉर्नफ्लावर ले लिया है, ठीक है। ये देखें, एक तकरीबन पूरी प्याली बन गई है ये। हमने अब इसको शामिल करना है और एक आटा गूंद लेना है। यहाँ मैंने ले लिया है 140 ml पानी और उसमें हमने शामिल करना है हाफ़ टी स्पून नमक और इसको अच्छे से डिज़ोल्व कर लेना है। ये भी आगे काम आएगा आटा गूंदने में। जी तो अब हम लोग इसकी एक बहुत अच्छी सी डो प्रिपेयर कर लेंगे। सबसे पहले हम लोग लेंगे कॉर्नफ्लोर और आलू, ठीक है, उनको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और फिर साथ ही साथ जो हमने पानी प्रिपेयर किया है नमक वाला, हमने वो शामिल करना है और इसकी एक बेहतरीन सी डो प्रिपेयर कर लेनी है। जी व्यूवर्स, यहाँ पे डो प्रिपेयर हो चुकी है। अब हम लोगों ने इसकी छोटी छोटी सी बॉल्स बनानी है, ठीक है, और किसी भी बॉटल की मदद से इसको शेप दे देंगे। जैसे मैं कर रही हूँ एज it is वैसा ही करना है। तो चलिए जी, इस सारी डो की बॉल्स बना लेते हैं, ठीक है, और इसको मशरूम शेप दे देते हैं। जी व्यूवर्स, यहाँ पे मैंने सारी बॉल्स को मशरूम शेप दे दी है। तो अब बारी आती है इसको बॉईल करने की। हम लोगों ने पानी ले लेना है, ठीक है, उसको बॉईल कर लेना है और इन सबको डाल के ऑलमोस्ट टू टू थ्री मिनट्स के लिए बॉईल होने देना है। जैसे ही ये ख़ुद ऊपर आ जाएंगी तो मतलब हमारी जो डो है वो अच्छे से पक चुकी है। जी, यहाँ दो से तीन मिनट हो चुके हैं और ये देखें potato नूडल्स जो हैं वो आहिस्ता आहिस्ता ऊपर आ रहे हैं, तो मतलब ये कम्प्लीटली प्रिपेयर हैं। अब हम इसको निकाल लेंगे, ठीक है, और इसको हम लोगों ने डाल देना है ठंडे पानी में। तो चलिए जी, इसको यहाँ से स्ट्रेन कर लेते हैं। जी, यहाँ मैंने इसको स्ट्रेन कर लिया है और मैंने यहाँ शामिल कर दिया इसको ठंडे पानी में, ठीक है। यहाँ हम लोगों ने रखना है इसको दो से तीन मिनट के लिए सिर्फ। जी व्यूवर्स, यहाँ दो से तीन मिनट हो चुके हैं। अब हम इसको शिफ्ट कर लेंगे दूसरे बाउल में।
जी, अब हम इसमें शामिल करेंगे कुछ स्पाइसेस। सबसे पहले मैंने यहाँ शामिल कर दिया है वन टेबलस्पून लहसुन अदरक का पाउडर। वन टेबलस्पून हम इसमें शामिल करेंगे सोया सॉस। वन टेबलस्पून ही हम इसमें शामिल करेंगे hot chilli sauce. Quarter teaspoon हम इसमें शामिल करेंगे पेपरिका पाउडर। क्वार्टर टीस्पून ही हम इसमें शामिल करेंगे red chilli powder. One teaspoon हम इसमें शामिल करेंगे चिकन पाउडर। हाफ़ टी स्पून हम इसमें शामिल करेंगे सॉल्ट। हाफ़ टी स्पून ही इसमें जाएगी शुगर। दो टेबल स्पून ही हम इसमें शामिल करेंगे बारीक कटी हुई प्याज। थोड़े से हम इसमें शामिल करेंगे रोस्ट किए हुए तिल और साथ में हमने शामिल करना है थ्री टेबल स्पून कुकिंग ऑयल जिसको मैंने गरम कर लिया था वो इसमें शामिल कर देंगे और अब हम लोग इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। जी व्यूवर्स, यहाँ पे अच्छे से मिक्स हो चुके हैं। अब बारी आती है इसको डिश आउट करने की। ये बहुत ट्रेंडिंग recipe थी तो मैंने भी ट्राई की, आप लोग भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इंशाल्लाह you will going to love this. और मुझे अपनी दुआओं में याद रखिएगा, मुझे लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। हम मिलेंगे एक नई वीडियो में एक नई recipe के साथ। टिल then अल्लाह हाफिज़।